हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे। तो आपका आ गया है ट्वेल्थ का हिस्ट्री जो चल रहा है, हड़प्पा सभ्यता सारांश चल रहा है, वह part 5 आ गया है। आज part 5 लास्ट होगा, इसके बाद आपको क्वेश्चन आंसर मिलेगा। ठीक है, आइए क्लास को शुरू करते हैं। तो चलिए ध्यान से देखिए, पहला पॉइंट है कि हड़प्पा सभ्यता के धार्मिक जीवन, यानी कि हड़प्पा सभ्यता के निवासी अपना धार्मिक जीवन किस तरह से बिताते थे। चलिए देखिए ध्यान से, यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता के धार्मिक स्वरूप के बारे में किसी प्रकार का लिखित साहित्य या स्मारक उपलब्ध नहीं है। यानी कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों के अगर धार्मिक जीवन के बारे में बोलेंगे तो कोई लिखित जो है ना प्रमाण नहीं मिला है। यहाँ हुए उत्खनन स्वरूप प्राप्त अवशेषों के आधार पर ही धार्मिक स्वरूप का अनुमान लगाया जा सकता है। यानी कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों का अगर हम धार्मिक स्वरूप के जीवन की बात करेंगे, स्वरूप की बात करेंगे, तो उसके लिए कोई लिखित प्रमाण नहीं मिला है। ठीक है, कोई लिखित प्रमाण नहीं मिला है। ठीक है, केवल जो उत्खनन के द्वारा जो प्राप्त वस्तुएं मिली है ना, उन्हीं वस्तुओं के आधार पर जो है ना उनका अनुमान लगा सकते हैं। जैसा आपका देखिए ध्यान से, धार्मिक स्वरूप की प्रमुख विशेषताएं। नंबर एक है कि हड़प्पा संस्कृति के मिस्र तथा मेसोपोटामिया की तरह कोई मंदिर प्राप्त नहीं हुआ है और न ही ऐसा कोई भवन मिला है जिसे कि मंदिर की संज्ञा दी जा सके। यानी कि जिस तरह से मिस्र और मेसोपोटामिया में कुछ मंदिर मिला था, कुछ प्रमाण मिला था, उस तरह से जो है ना हड़प्पा सभ्यता में कुछ मंदिर प्रमाण नहीं मिला है जिसे उसको मंदिर या मस्जिद कहा जा सके। चलिए अगला है नंबर दो कि मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा से प्राप्त मृण मूर्तियों, ठीक है, को पुरावत मूर्तियों को पुरातत्ववेत्ता मातृदेवी की मूर्ति मानते हैं, यहाँ होगा मानते हैं। इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि मातृदेवी की पूजा होती थी। मातृदेवी ही आज जो है ना दुर्गा हो गया, चंडी हो गई, गौरी हो गई आदि के नाम से जानी जाती है। तो हड़प्पा सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? मातृदेवी की पूजा करते थे। किसकी? मातृदेवी की पूजा करते थे।
अगला है, एक मूर्ति में स्त्री के गर्भ से एक पौधा निकलता हुआ दिखाया गया है, ठीक है, जो संभवतः धरती देवी की मूर्ति है। यानी कि हड़प्पा सभ्यता में एक मूर्ति ऐसा मिला था जो कि मूर्ति का गर्भ से मतलब पेट से जो है ना एक पौधा निकला हुआ दिखाई पड़ रहा था। इसे प्रमाणित होता है कि वह धरती की देवी थी। अतः संभवतः संभव है कि हड़प्पावासी धरती को उर्वरता की देवी मानकर इसकी पूजा करते थे। हड़प्पा निवासी जो है ना धरती की देवी की भी पूजा करते थे। चलिए अगला है, मोहनजोदड़ो में पशुपति की भी पूजा की जाती थी। किसकी? पशुपति की। अगला है, हड़प्पा सभ्यता से बहुत संख्या में पत्थर अथवा मिट्टी से बनी लिंग योनि की प्राप्ति लिंग पूजा का संकेत देते हैं। हड़प्पा सभ्यता में बहुत से जगह में खनन करने के बाद जो है ना मिला था मिट्टी का, पत्थर का लिंग और योनि मिला था। इससे संकेत यह मिलता है कि हड़प्पा निवासी लिंग पूजा भी करते थे। जैसे हम लोग शिवलिंग का पूजा करते हैं ना भगवान शिव का, उसी तरह से वह लिंग का भी पूजा करते होंगे, ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है पुराविदों के द्वारा। ऐसा कोई फिक्स प्रमाण नहीं है। अगला है कि कुबर, कुबर वाला बैल विशेष पूजनीय था। हड़प्पा निवासी कुबर वाला बैल, जिस बैल के ऊपर में कुबर ऐसा हो जाता है ना उठा हुआ, उसको हड़प्पा निवासी बहुत अच्छा पूजनीय मानते थे, उसको देवता मानते थे। यानी भगवान शंकर का जो है ना एक सवारी मानते थे, इसको नंदी कहते हैं। अगला है हड़प्पा सभ्यता के लोग नाक नाग, नाक हो गया है <laughs> ठीक है, नाग होगा, नाग देवता की पूजा करते थे। किसकी? नाग देवता की। अगला है हड़प्पा सभ्यता के तंत्र मंत्र में भी विश्वास रखते थे। यानी हड़प्पा सभ्यता के लोग, यहाँ पे लोग लिख दीजिए, हड़प्पा सभ्यता के लोग तंत्र मंत्र में भी विश्वास रखते थे। यानी जब उत्खनन किया गया था तो वहां पे कुछ ताबीज मिला था, उन्हीं ताबीज के आधार पे प्रमाणित यही होता है कि हड़प्पा निवासी जो है ना वह तंत्र मंत्र में भी विश्वास रखते थे। अगला है कि स्वास्तिक का प्रबंध सूर्य देव, सूर्य पूजा से होता है। यानी कहने का मतलब वहां पे स्वास्तिक मिला था, ठीक है, और इससे प्रमाणित होता है कि हड़प्पा निवासी भगवान सूर्य की भी आराधना करते थे, यानी कि सूर्य देवता की पूजा करते थे। सोचिए इतना दिन पहले की बात है, बहुत दिन पहले उन्नीस सौ इक्कीस में ही जो है ना इनका खोज हुआ था हड़प्पा सभ्यता का, आपका ये दयाराम साहनी ने क्या था। सोचिए इतना दिन पहले जो है ना हड़प्पा सभ्यता में क्या था, इतना चीज मालूम था।
चल अगला है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग अग्नि पूजा अर्थात हवन भी करते थे। कहाँ के? हड़प्पा सभ्यता के लोग अग्नि पूजा यानी कि हवन भी क्या करते थे। अगला है मृतक संस्कार पर मार्शल मार्शल यहाँ पे होगा, मार्शल महोदय ने तीन बात बताया। यानी कि कहने का मतलब हुआ मार्शल महोदय ने हड़प्पा सभ्यता के लोगों, लोग जब मरते थे तो वहां के सब के बारे में क्या बताया है, तीन बात बताया था। तो जो आदमी मर जाता था उन सब के सब का दाह संस्कार किस प्रकार से किया जाता था उनके बारे में मार्शल साहब ने मार्शल मार्शल साहब ने तीन बात बताया था। पहला था कि पूर्ण समाधिकरण, इसमें संपूर्ण शव को, सबका मतलब हो गया डेड बॉडी, ठीक है, इनमें संपूर्ण शव को भूमि के नीचे गाड़ दिया जाता था। किसके नीचे? भूमि के नीचे। पूर्ण समाधिकरण में क्या होता था, संपूर्ण शव को जो है ना भूमि के नीचे दफना दिया जाता था, यानी गाड़ दिया जाता था। दूसरा तरीका क्या था कि आंशिक समाधिकरण, इसमें जो है ना इनमें पशु पक्षियों के खाने के पश्चात शव के बचे हुए भाग गाड़े जाते थे। यानी कि पहले जैसे लाश हो गया, लाश को फेंक दिया, किसी किनारे में फेंक दिया, वहां पर पशु पक्षी खा लिया, जो हड्डी गुड्डी बचा तब उसको जो है ना बाद में दफनाया जाता था। यह था आंशिक समाधिकरण। नंबर तीन है दाहकर्म। दाहकर्म क्या है, इनमें ये गलत है, ठीक है, इनमें सबको सबको जलाया जाता था एवं उसकी भस्म को, जो उसका राख मिलता था, भस्म मिलता था, उसकी भस्म को मिट्टी में, जमीन में, जमीन में मतलब भूमि में गाड़ दिया जाता था। अगला है खुदाई से प्राप्त ताबीजों से पता चलता है कि ये लोग अंधविश्वासी तथा भूत प्रेत में भी विश्वास करते थे। उत्खनन के द्वारा जो हड़प्पावासी का जगह पर जो पुराविदों को मतलब वैज्ञानिकों लोगों को जो ताबीज मिला था, ताबीज से प्रमाणित यही होता है कि हड़प्पा निवासी तंत्र मंत्र में विश्वास रखते थे, यानी कि अंधविश्वासी भी थे। चलिए आइए आर्थिक जीवन, हड़प्पा सभ्यता के लोगों का आर्थिक जीवन। हड़प्पा निवासी, ठीक है, हड़प्पा वासी आर्थिक जीवन विशेषतः कृषि कार्यों में करते थे। यानी हड़प्पा निवासी जो है ना विशेष तौर पर वह कृषि वाले, कृषि वाले मतलब किसान वाले काम क्या करते थे। नंबर एक है कृषि, देखिए ध्यान से, हड़प्पा कृषि हड़प्पा सभ्यता के लोगों की अर्थव्यवस्था का मूल आधार था। ठीक है, क्या थी? मूल आधार थी। उर्वरता के कारण यहाँ अनाज की कमी नहीं थी। अनाज रखने के लिए भंडार गृह भी थे, कपास की भी खेती होती थी, जिससे कि लोग अपना कपड़ा सिल सिल के बनाते थे। यहाँ पे छूट गया, जिससे जिससे कि लोग जो है ना अपना पहनने के लिए वस्त्र भी बनाते थे। ठीक है, अगला है कि पशुपालन। तो कृषि के साथ हड़प्पावासी कृषि का काम करते थे, किसान वाला काम करते थे, साथ ही साथ जो है ना हड़प्पावासी की जो अर्थव्यवस्था का आधार था वह पशुपालन भी था। पशु को भी पालन करता था, पशुपालन के बाद उससे भी पैसा मिलता था उन लोगों को। यहाँ दो प्रकार के बैल होते थे हड़प्पा में। कौन कौन? एक कुबरदार बड़े सींग वाले बैल था, दूसरा था बिना कुबर के छोटे सींग वाले गाय बैल छोटे सींग वाले थे। उसके बाद फिर था गाय बैल हो गया, बैल दो हो गया, बैल, कुत्ता, हाथी, सुअर, गधा एवं ऊंट इनके प्रमुख पालतू जानवर थे। किनके? हड़प्पावासी के। और कुत्ता की बात करेंगे तो कुत्ता शिकार के काम में भी आता था। हड़प्पावासी का जो है ना कुत्ता शिकार के काम में आता था। अगला है हड़प्पावासी अब जो है ना उद्योग पर भी निर्भर करता था, शिल्प तथा उद्योग धंधे। कृषि तथा पशुपालन के अतिरिक्त यानी किसान और पशुपालन के अलावे भी जो है ना हड़प्पावासी विविध प्रकार के शिल्प एवं उद्योग धंधों के प्रति भी हड़प्पा संस्कृति के लोगों का रुझान था। कपड़ा बनाना यहाँ का एक प्रमुख उद्योग रहा है। क्या बनाना? कपड़ा बनाना। चलिए यहाँ से हमारा part 5 पूर्णतः खत्म हो गया है। अब पार्ट 6 आपको मिलेगा कल। उम्मीद करते हैं कि आप सभी को बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, ठीक है ना। और ज़्यादा कुछ तो है नहीं, हड़प्पा सभ्यता के बारे में थोड़ा जानकारी लेना था। अब हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आंसर आने वाला है, ठीक है ना। उसके बाद संडे को आपका लगभग 2 से आधा घंटे एक क्लास होगी जिसमें आपका पूरा निचोड़ ऑब्जेक्टिव होगा और उसका आपका टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है। और उन सभी पीडीएफ को जो है ना हम टेलीग्राम पे डाल देंगे, ठीक है। आप सभी यहाँ पे देख रहे होंगे, दिखाई दे रहा है ना, ये पीडीएफ है, इसका मतलब आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा पीडीएफ का, है ना। कहाँ पे पीडीएफ मिलेगा आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। बाय बाय, ऑल the best सभी को, thank you, best of luck, जय हिंद, वंदे मातरम।